तो दोस्तों, अमेरिका के द्वारा निर्माण किया हुआ सबसे महंगे तरीन हथियार क्या हो सकता है? शायद आप लोगों को लग सकता है कि ये शायद अमेरिका के F thirty five Lightning two fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्ट होगा या फिर बी टू जैसे बॉम्बर होगा। पर दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगा, मैं आज जिस हथियार के बारे में बताने जा रहा हूँ वो इन सभी चीजों की तुलना में कई गुना अधिक महंगा है। इवन इतना अधिक इसका कीमत है कि आप एक बार इमेजिन भी नहीं कर सकते। दोस्तों, मैं यहाँ पे अमेरिका के लेटेस्ट और सबसे बड़े वॉरशिप Ford-Class के Aircraft Carrier के बारे में बता रहा हूँ और ये दुनिया के सबसे एक्सपेंसिव हथियार है। रिपोर्ट के मुताबिक एक Ford-Class के Aircraft Carrier को निर्माण करने के लिए अमेरिका के द्वारा 13.3 बिलियन डॉलर खर्चा किया जा रहा है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अमेरिका के Ford-Class एयरक्राफ्ट कैरियरों का कीमत इतना अधिक क्यों है और इतना अधिक कीमत होने के बावजूद भी अमेरिका के द्वारा बड़े संख्या में इन जहाजों को क्यों निर्माण किया जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, अमेरिका के जो Ford-Class के Aircraft Carrier का पहला ऑपरेशनल Aircraft Carrier है, मतलब USS Gerald R Ford, वो दुनिया के सबसे महंगा तरीन ऑपरेशनल हथियार है। पर दोस्तों, इसके महंगाई के पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो है इसमें इस्तेमाल होने वाले cutting edge technology. Basically report के मुताबिक एक Ford-Class के Aircraft Carrier को निर्माण करने के लिए करंट समय में अमेरिका के द्वारा करीबन 13.3 बिलियन डॉलर खर्चा किया जा रहा है, जो एक्चुअल कीमत से करीबन 30% अधिक है। मतलब इससे भी 30% कम कीमत में Navy को इन हथियारों को देने का वादा किया गया था, लेकिन समय बढ़ने के साथ साथ Ford-Class के एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर खर्चा किया जाने वाला अमाउंट भी धीरे धीरे बढ़ता गया। और दोस्तों, अमेरिका के Ford-Class के इन एयरक्राफ्ट कैरियरों का कीमत इतना अधिक इसीलिए है क्योंकि अमेरिका के द्वारा इन Aircraft Carrier को बनाने के लिए ट्रेडिशनल कैरियर टूल को हटा के नए मॉडर्नाइज टूल्स का इस्तेमाल किया गया है, जैसे नए advance arresting gear, advance elevator और लॉन्चिंग सिस्टम। पर दोस्तों, सबसे महंगे तरीन हथियार होने के बावजूद रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि एयरक्राफ्ट कैरियरों के द्वारा अपने सर्विस लाइफ के 50 साल के अंदर अमेरिका के लिए कई बिलियन डॉलर को सेव किया जाएगा। और इसके पीछे मेन कारण है ऐसे Aircraft Carrier को इस तरीके से निर्माण किया गया है कि इसके सर्विस लाइफ में कम से कम मेंटेनेंस का आवश्यकता पड़े और इतना अधिक इसे ऑटोमेटेड बनाया गया है कि कम से कम क्रू के द्वारा इसे ऑपरेट किया जा सके और ये एक तरीके से अमेरिका को 50 साल तक रिटर्न भी करेगा। दोस्तों, ये जो पूरा Ford-Class के एयरक्राफ्ट कैरियरों के प्रोजेक्ट है, ये अमेरिका के लिए अब कॉस्ट के मामले में एक चिंता का विषय बन गया है, क्योंकि दिन ब दिन इन एयरक्राफ्ट कैरियरों के प्रोजेक्ट में खर्चा इतना बढ़ते जा रहा है कि ये सोच के बाहर है। रिपोर्ट के मुताबिक फिलहाल अमेरिका के अलग अलग शिपयार्ड में चार Ford-Class के Aircraft Carrier का कंस्ट्रक्शन अलग अलग स्टेज में है, जबकि अमेरिका के द्वारा इस क्लास के अंतर्गत टोटल 10 ऐसे एयरक्राफ्ट कैरियरों को निर्माण करना है, जो कि अमेरिका के बेड़े के जो पूरा का पूरा Aircraft Carrier के ग्रुप है उसे रिप्लेस करेगा। पर फिलहाल ये अमेरिका के लिए कॉस्ट के मामले में सरदर्द तो बना हुआ है ही, साथ ही साथ इसमें जो डिले हो रहा है और एयरक्राफ्ट कैरियरों को निर्माण करने के लिए लंबे समय लग रहा है, यह भी अब अमेरिका के लिए चिंता का विषय बना हुआ है। वैसे दोस्तों, आप लोगों को यह भी जान के हैरानी होगा कि अमेरिका इसके कॉस्ट को लेकर इतना अधिक चिंतित क्यों है, क्योंकि जब इस प्रोजेक्ट को रखा गया था तब बताया गया था कि पूरा प्रोजेक्ट के अंतर्गत जितने भी एयरक्राफ्ट कैरियरों का निर्माण किया जाएगा उसका एस्टिमेटेड कॉस्ट 77.3 बिलियन डॉलर होगा, जबकि पहला aircraft carrier USS Gerald R Ford को बेड़े में शामिल करने के बाद अब एस्टिमेशन लगाया जा रहा है कि सभी एयरक्राफ्ट कैरियरों को निर्माण करने के लिए अमेरिका के द्वारा करीबन बिलियन डॉलर तक खर्चा करना पड़ सकता है, जो लगभग लगभग एस्टिमेटेड कॉस्ट के तुलना में दुगना के आसपास है। जबकि दोस्तों एयरक्राफ्ट कैरियरों को निर्माण करने के लिए जो समय लग रहा है वो भी चिंता का विषय बन रहा है और यही समय के कारण ही कैरियरों के कॉस्ट भी बढ़ता जा रहा है। इवन रिपोर्ट के मुताबिक एक Ford-Class के Aircraft carrier को निर्माण करने के लिए जितने मैन आवर का आवश्यकता है, वो टोटल Empir स्टेट बिल्डिंग को निर्माण करने से भी अधिक है। पिछले साल के सितंबर महीने में बिज़नेस इंसाइडर की तरफ़ से एक रिपोर्ट जारी करते हुए बताया गया कि एक Ford-Class के Aircraft carrier को निर्माण करने के लिए 5000 शिप बिल्डर्स के द्वारा एस्टिमेटेड करीबन 49 मिलियन आवर बिल्डिंग का काम किया जा रहा है, जो कि Empir स्टेट बिल्डिंग को निर्माण करने के समय के तुलना में करीबन सात गुना अधिक है। दोस्तों, एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि एयरक्राफ्ट कैरियरों के कीमत और इसके निर्माण के समय इसीलिए दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, क्योंकि अमेरिका के तरफ़ से जो सबसे बड़ा भूल किया गया है वो है एक ही साथ कई सारे नए टेक्नोलॉजी को इसमें एडप्ट करना। और अमेरिकी थिंक टैंक और नेवल एक्सपर्टों का मानना है कि अमेरिकी Navy के इस तरीके के बड़े जहाजों में एक साथ दो से अधिक नए टेक्नोलॉजी को एडप्ट करना नहीं चाहिए था और यही अब सिरदर्द का कारण बन चुका है। दोस्तों, ऐसे एयरक्राफ्ट कैरियरों को पुराने ट्रेडिशनल एयरक्राफ्ट कैरियरों से संपूर्ण रूप से अलग बनाया जा रहा है और इसमें नए टेक्नोलॉजी के स्वरूप नए elevators, launching mechanism, arresting system इस्तेमाल किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे एक Aircraft carrier के ऊपर इस्तेमाल होने वाले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टमों के ही टेस्टिंग और रिसर्च के कॉस्ट करीबन एक बिलियन डॉलर है, जबकि इसे कैरियर के ऊपर इंस्टॉल करने के लिए 670 मिलियन डॉलर अतिरिक्त पैसे का आवश्यकता होता है। जबकि कुछ क्रिटिक्स का यह भी कहना है कि अमेरिकी Navy को ऐसे टेक्नोलॉजियों को मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम में इस्तेमाल करने से पहले इसे प्रूफ कर लेना चाहिए। मतलब किसी भी नए टेक्नोलॉजी को जब मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम के तहत कोई हथियारों में इंस्टॉल करने का इरादा बनाया जाता है तो सबसे पहले Navy को यह देख लेना चाहिए कि वो टेक्नोलॉजी तैयार है कि नहीं और वो टेस्ट हो चुका है कि नहीं। असल में Navy के द्वारा इस Aircraft carrier को निर्माण करने के प्रोजेक्ट के साथ साथ इसमें नए टेक्नोलॉजी को भी अडॉप्ट करने का इरादा बनाया गया था और नए टेक्नोलॉजियों को डेवलप करने में जो समय लगा और जो खर्चा हुआ उसके कारण भी Aircraft carrier के यह प्रोजेक्ट महँगा होता गया और करीब करीब पांच साल डिले भी हुआ। और दोस्तों, अमेरिकी एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि ऐसे प्रोजेक्टों को मैच्योर टेक्नोलॉजी के साथ ही आगे बढ़ाना चाहिए। मतलब जो टेक्नोलॉजी ऑलरेडी है उन्हीं टेक्नोलॉजी को एडप्ट करते हुए इसे आगे बढ़ाना चाहिए और एक के बाद एक जब नया टेक्नोलॉजी आएगा तो प्रोजेक्ट के अंतर्गत अन्य जहाजों में उसे अप्लाई करते जाना चाहिए। जिस तरीके से अमेरिका के द्वारा एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया जाता है और ब्लॉक डेवलपमेंट के तहत एक के बाद एक इसमें अपग्रेडेशन किया जाता है, अमेरिका अगर उसी पद्धति को आगे बढ़ाता तो शायद अमेरिका के ये जो पहला Aircraft carrier है इसके लिए ना इतना खर्चा करना पड़ता और ना ही इतने लंबे डिले होता। पर दोस्तों, ओवरऑल अगर देखा जाए तो इतने महँगे होने के बावजूद अमेरिका के लिए Ford-Class Aircraft Carrier एक तरफ़ जहाँ पे आवश्यक भी है तो वहीं पे ये एक ऐसे टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन है जो अमेरिका के ताकत को खाली बढ़ाएगा नहीं बल्कि अमेरिका के ताकत को मज़बूत बरकरार रखेगा।
अमेरिकी Navy के तरफ से जब Ford-Class के Aircraft carrier के टेस्टिंग शुरू किया गया, तब अमेरिका को सही ढंग से पता चला कि जो पैसा खर्चा हुआ वो असल में सही जगह में खर्चा हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक टेस्टिंग जिस तरीके से एक्सपेक्ट किया जा रहा था उसी तरीके से स्मूथली हुआ। और दूसरी तरफ अमेरिकी Navy के एक्सपर्टों का यह भी कहना है कि इसमें इस्तेमाल होने वाले नए अरेस्टिंग और लॉन्चिंग सिस्टमों की वजह से अब पुराने एयरक्राफ्ट कैरियरों की तुलना में इस नए aircraft carrier से एयरक्राफ्टों के शॉर्टेज तीस प्रतिशत अधिक रफ्तार में भरा जा सकेगा। जबकि aircraft carrier के ऊपर जो स्मार्ट डेक फंक्शनिंग और आइलैंड्स है उसके वजह से इसमें पहले जनरेशन के एयरक्राफ्ट कैरियरों की तुलना में अधिक एयरक्राफ्टों को एकोमोडेट किया जा सकेगा। इवन दोस्तों इसके अलावा इसमें कंप्यूटराइज एडवांस अरेस्टिंग गियर का इस्तेमाल किया गया है जो एयरक्राफ्टों के सेफ्टी को और अधिक इंश्योर करता है। दोस्तों प्रोजेक्ट के इनिशियल स्टेज में अमेरिका को कॉस्ट और समय को लेकर थोड़ा बहुत मुश्किलों को तो झेलना पड़ा, लेकिन एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि इससे अमेरिका को आवश्यक एक सबक मिला होगा, जिससे इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत बनाए जाने वाले अन्य एयरक्राफ्ट कैरियरों में इस तरीके का गलती नहीं होगा। माना जा रहा है कि USS Gerald R Ford के बाद बनने वाले इस क्लास के जो aircraft carrier मतलब यूएसएस जॉन एफ कैनेडी और यूएसएस एंटरप्राइज के मामले में अमेरिका के द्वारा शायद कॉस्ट को तो सेव ना किया जा सके, लेकिन समय को बचाने का भरपूर प्रयास किया जाएगा और बिना डिले के तय समय के अंदर इन्हें अमेरिकी Navy में शामिल करने का भी प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाएगा। पर दोस्तों अगर Ford-Class के एयरक्राफ्ट कैरियरों की वजह से अमेरिकी Navy के ऊपर पड़ने वाले असर को देखा जाए तो ना दुनिया के पास ऐसा कोई aircraft carrier है और ना ही इसके आधे के ताकत वाले भी कोई aircraft carrier है। फिलहाल Ford-Class के aircraft carrier आने वाले पचास सालों तक अमेरिका के Navy के जो वर्चस्व है उसे मजबूत रखेगा। फिलहाल अगर अमेरिका के बाद दूसरे किसी देश के एयरक्राफ्ट कैरियर को देखा जाए तो वो है फ्रांस के द्वारा निर्माण किया हुआ चार्ल्स डिगॉल, जो कि न्यूक्लियर पावर aircraft carrier है, और ब्रिटेन के Queen Elizabeth class aircraft carrier, और इसका भी मुकाबला ना Ford-Class के एयरक्राफ्ट कैरियर के साथ हो सकता है और ना ही निमिट्ज क्लास के। दोस्तों अमेरिका के Ford-Class के एयरक्राफ्ट कैरियरों को अगर देखा जाए तो ये एक लाख टन के वजन के ऐसा aircraft carrier है जिसका लंबाई एक हजार बयानबे फीट या फिर कहे तो तीन सौ तैंतीस मीटर है, जबकि इसका फ्लाइट डेक का चौड़ाई करीबन सतहत्तर मीटर है मतलब 252 फीट, और इसके वाटर लाइन में चौड़ाई करीबन 41 मीटर मतलब 134 फीट। Aircraft carrier का हाइट भी करीब करीब 76 मीटर है मतलब 250 फीट, और इसका ड्राफ्ट करीब करीब 12 मीटर मतलब 39 फीट है। इसमें करीबन 25 फ्लोर्स है। और दोस्तों ये जो aircraft carrier है इसमें अमेरिका की तरफ से निर्माण किया हुआ A one B pressurise water reactor का इस्तेमाल किया गया है, और ये aircraft carrier करीबन 30 नॉट मतलब 56 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से दौड़ सकता है। इस aircraft carrier को ऑपरेट करने के लिए करीबन 2600 क्रू मेंबर का आवश्यकता होगा, जबकि इसमें इस्तेमाल होने वाले राडार को लेकर अमेरिकी मीडिया का कहना है कि इसमें A N S P Y three multi functional X band active electronical scan array radar, A N S P Y four volume search S band active electronical scan array radar, A N S P Y six volume search S band active electronically scan array radar का इस्तेमाल हुआ है। और हथियार के रूप में इसमें दो RIM one sixty two evaluated Sea Sparrow missile launcher और दो RIM 116 rolling airframe missile का इस्तेमाल हुआ है। गन के रूप में इसमें तीन क्लोजिंग वेपन सिस्टम और चार एम टू फिफ्टी कैलिबर के मशीन गन का इस्तेमाल हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक ये aircraft carrier पचहत्तर से भी अधिक एयरक्राफ्टों को एक साथ एकोमोडेट करने का क्षमता रखता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।